ओम श्री परमात्मने नमः। बृहदारण्यक उपनिषद। बृहदारण्यक उपनिषद शुक्ल यजुर्वेद की कण्वी शाखा के वाजसनेयी ब्राह्मण के अंतर्गत है। आकार में यह सबसे बृहत बड़ी है एवं अरण्य वन में अध्ययन की जाने से इसे आरण्यक कहा जाता है। इस प्रकार बृहत और आरण्यक होने के कारण इसका बृहदारण्यक नाम हो गया। शांति पाठ। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ओम शांति शांति शांति। प्रथम अध्याय, प्रथम ब्राह्मण, यज्ञ की अश्व के रूप में कल्पना। ओम उषा ब्रह्म मुहूर्त यज्ञ संबंधी अश्व का सिर है, सूर्य नेत्र है, वायु प्राण है, वैश्वानर अग्नि खुला हुआ मुख है और संवत्सर यज्ञीय अश्व का आत्मा है। भूलोक उसका पीठ है, अंतरिक्ष उदर है, पृथ्वी पैर रखने का स्थान है, दिशाएँ पार्श्व भाग हैं, अवान्तर दिशाएँ पसलियाँ हैं, ऋतुएँ अंग हैं, मास और अर्धमास पर्व संधि स्थान है, दिन और रात्रि प्रतिष्ठा पाद हैं, नक्षत्र अस्थियाँ हैं, आकाश आकाश स्थित मेघ मास हैं, बालू उबध्य उदर स्थित अर्धजीर्ण अन्न है, नदियाँ गुदा नाड़ियाँ हैं, पर्वत यकृत और हृदयगत मांस खंड हैं, औषधि और वनस्पतियाँ रोम हैं, उदय होता हुआ सूर्य नाभि से ऊपर का भाग और अस्त होता हुआ सूर्य कटी से नीचे का भाग है। उसका जमुहाई लेना बिजली का चमकना है और शरीर हिलाना मेघ का गर्जन है। वह जो मूत्र त्याग करता है वही वर्षा है और हिनहिनाना ही उसकी वाणी है। अश्व के सामने महिमा रूप से दिन प्रकट हुआ, उसकी पूर्व समुद्र योनि है। रात्रि इसके पीछे महिमा रूप से प्रकट हुई, उसकी अपर पश्चिम समुद्र योनि है। ये ही दोनों इस अश्व के आगे पीछे के महिमा संज्ञक ग्रह हुए। इसने है होकर देवताओं को, वाजी होकर गंधर्वों को, अरवा होकर असुरों को और अश्व होकर मनुष्यों को वहन किया है। समुद्र ही इसका बंधु है और समुद्र ही उद्गम स्थान है। द्वितीय ब्राह्मण, प्रलय के अनंतर सृष्टि की उत्पत्ति।
पहले यहाँ कुछ भी नहीं था, यह सब मृत्यु से प्रलय से ही आवृत था। यह अशनाय क्षुधा से आवृत था। अशनाय ही मृत्यु है। उसने मैं आत्मा मन से युक्त होऊं ऐसा मन संकल्प किया। उसने अर्चन पूजन करते हुए आचरण किया। उसके अर्चन करने से आप सूक्ष्म जल हुआ। अर्चन करते हुए मेरे लिए क जल प्राप्त हुआ। अतः यही अर्क का अक्रत्व है। जो इस प्रकार अर्क के इस अक्रत्व को जानता है, उसे निश्चय क सुख होता है। आप जल ही अर्क है। उन आपों का जो शर स्थूल भाग था, वह एकत्रित हो गया, वह पृथ्वी हो गई। उसके उत्पन्न होने पर वह मृत्यु थक गया। उस थके और तपे हुए प्रजापति के शरीर से उसका सारभूत तेज अग्नि प्रकट हुआ। उस अग्नि ने अपने को तीन प्रकार से विभक्त किया। उसने आदित्य को तीसरा भाग किया और वायु को तीसरा। इस प्रकार इस प्राण तीन भागों में हो गया। उसका पूर्व दिशा सिर है तथा इधर उधर की ईशानी और आग्नेयी विदिशाएँ बाहु हैं। इसी प्रकार पश्चिम दिशा इसका पुच्छ है तथा इधर उधर की वायव्य और नैऋत्य विदिशाएँ जंघाएँ हैं। दक्षिण और उत्तर दिशाएँ उसके पार्श्व हैं। भूलोक पृष्ठ भाग है, अंतरिक्ष उदर है, यह पृथ्वी हृदय है। यह अग्नि रूप विराट प्रजापति जल में स्थित है। इसे इस प्रकार जानने वाला पुरुष जहाँ कहीं जाता है वहीं प्रतिष्ठित होता है। उसने कामना की कि मेरा दूसरा शरीर उत्पन्न हो, अतः उस अशनाय रूप मृत्यु ने मन से वेदत्रयी रूप मिथुन की भावना की। उससे जो रेत बीज हुआ वह संवत्सर हुआ। इससे पूर्व संवत्सर नहीं था। उस संवत्सर को जितना संवत्सर का काल होता है उतने समय तक वह मृत्यु रूप प्रजापति गर्भ में धारण किए रहा। इतने समय के पीछे उसने उसको उत्पन्न किया। उस उत्पन्न हुए कुमार के प्रति मुख फैलाया। इससे उसने भाण ऐसा शब्द किया, वही नाद वाक हुआ। उसने विचार किया, यदि मैं इसे मार डालूँगा तो यह थोड़ा सा ही अन्न भोजन करूँगा। अतः उसने उस वाणी और उस मन के द्वारा इन सबको रचा। जो कुछ भी ये ऋक, यजु, साम, छंद, यज्ञ, प्रजा और पशु हैं, उसने जिस जिस की रचना की उसी उसी को खाने का विचार किया। वह सबको खाता है, यही उस अदिति का अदित्व है। जो इस प्रकार इस अदिति के अदित्व को जानता है, वह इस सब का अत्ता भोक्ता होता है और यह सब उसका अन्न भोग्य होता है। उसने यह कामना की कि मैं पुनः महान यज्ञ से यजन करूं। इससे वह श्रमित हो गया। उसने तप किया। उस थके हुए और तपे हुए मृत्यु का यश और वीर निकल गया। प्राण ही यश और वीर्य है। तब प्राणों के निकल जाने पर शरीर ने फूलना आरंभ किया, परंतु किंतु उसका मन शरीर में ही रहा। उसने कामना की कि मेरा यह शरीर मेध्य यज्ञीय हो, मैं इसके द्वारा शरीरवान हूँ। क्योंकि वह शरीर अश्वत्थ अर्थात फूल गया था, इसलिए वह अश्व हो गया और वह मेध्य हुआ। अतः यही अश्वमेध का अश्वमेधत्व है। जो इसे इस प्रकार जानता है वही अश्वमेध को जानता है। उसने उसे अवरोध रहित बंधन शून्य ही चिंतन किया। उसने संवत्सर के पश्चात उसका अपने ही लिए अर्थात इसका देवता प्रजापति हैं, इस भाव से आलंबन किया तथा अन्य पशुओं को भी देवताओं के प्रति पहुंचाया। अतः याज्ञिक लोग मंत्र द्वारा संस्कार किए हुए सर्वदेव संबंधी प्रजापत्य पशु का आलंबन करते हैं। यह जो सूर्य तपता है वही अश्वमेध है, उसका संवत्सर शरीर है। यह अग्नि अर्क है तथा उसके ये लोक आत्मा हैं। ये ही दोनों अग्नि और आदित्य, अर्क और अश्वमेध हैं, किंतु वे मृत्यु रूप एक ही देवता हैं। जो इस प्रकार जानता है वह पुनः मृत्यु को जीत लेता है, उसे मृत्यु नहीं पा सकता। मृत्यु उसका आत्मा ही हो जाता है तथा वह इन देवताओं में से ही एक हो जाता है। ओम शांति शांति शांति।